हेलो दोस्तो, सबसे पहले तो आप सबको गनेश चतुर्थी के हार्दिक सुब काम ना है आज मैं गनेश चतुर्थी से जुड़े कुछ बाते यहां सेयर करना चाहूंगी धार्मिक मान्योताओं से भगवान गनेश जी को चतुर्थी के तीती बहुत ही प्रिय है इसलिए चतुर्थी तीती में गनेश जी के पूजा करने से आपके जीबन मंगलमय होने के साथ-साथ ज्यान और अईशरी की प्राप्ति होती है और सारे दुख परिसानियों से भी मुक्ति मिलती है हम अपने जीबन में जो भी कुछ करते हैं सब कुछ अपने परिवार के सुख, सुविधा और स्वास्थ के लिए करते हैं आईए जानते हैं ऐसा क्या कुछ हम गनेश छतुर्थी के इस पावन अफसर में कर सकते हैं जिसे हमारे परिवार का कल्यान हो पहला, इसी दिन गनेश जी के अभिसेक करने से विशेश कुरुपा प्राप्त होती है और साथ में गनपती अथर्व सिस्य भी पाट कीजिए सास्त्रा अनुसार गनेश यंत्र बहुत ही सुब माना जाता है इसी दिन उसे स्तापना करके पूजा करने से घर में दुष्ट सक्ती का प्रवेस नहीं होता कोई भी मनुकामना पूरी करने के लिए इसी दिन गनेश जी के मंदिर में गुड और दुर्बाख्य का अरपन कीजिए चौथा, धन से जोड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए भगवान जी के पास सुद्ध गी का बना प्रसाद चड़ाईए पांचवा, अगर साधी में अर्चन आ रही है तो इसी दिन ब्रत रखकर गनपती जी को मालपुआ का भोग चड़ाईए तो जल्द ही विवा का योग दिखाई दिता है चठा, एसा माना जाता है कि छोटे बच्चों के स्नान के जल में तीन-चार इलाईची की दाने डाल कर उन्हें नहाने से उन्हें अच्छे बिद्या की प्राप्ती होती है, वो अच्छे पढ़ने लगते हैं ये थे कुछ उपाय जिन्हें अपनाने से कल्यान होता है